राधे राधे सभी दोस्तों को एक बार फिर मैं स्वागत करता हूं आपका कटारा डिफेंस एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम आपको Air force, एक्स ग्रुप, Navy और Nda की फिजिक्स के स्पेशल क्वेश्चंस की सीरीज़ लेकर आ रहे हैं। और इसी सीरीज़ का अगला पार्ट है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेज और थर्मोडायनामिक्स। ओके, तो लेट्स स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन में आपसे बोला गया है कि चार मोल हैं किसी आइडियल गैस के जीरो डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर कांस्टेंट प्रेशर पर इसे डबल वॉल्यूम तक गर्म करने पर फाइनल टेम्परेचर क्या होगा। तो सीधी सी बात है सर, अगर प्रेशर आपका कांस्टेंट रहता है तो फिर आपका वॉल्यूम किसके डायरेक्टली प्रपोजनल होगा, टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रपोजनल होगा। तो V1 one upon we to बराबर हो जाएगा T1 one upon T two. अब V1 की बात करते हैं तो सर V1 तो V रहेगा, V2 क्या रहेगा, डबल कर रहे हैं तो 2V हो जाएगा। और बात करते हैं T1 की, तो T1 दे रखा है जीरो डिग्री सेल्सियस, लेकिन सेल्सियस में नहीं ले सकते क्योंकि यहाँ पर जो सभी टेम्परेचर्स होते हैं वो केल्विन में होते हैं। तो बात हो जाएगी ये 273 अपॉन ये T2 अपने को फाइंड करना है, इसे कट करेंगे तो यहाँ से फाइनली T2 की वैल्यू निकल के आएगी 546 केल्विन। और इसे सॉल्व करेंगे तो डिग्री सेल्सियस में इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस टू सेवेंटी थ्री माइनस करने पर टू सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस, जो कि अपना ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी। तो बी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो चुका है। क्लियर है बात बेटा। इसी प्रकार बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे बोला गया है कि मीन काइनेटिक एनर्जी फाइंड करनी है जीरो डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर। तो मीन काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, वो होती है आपकी काइनेटिक एनर्जी बराबर three by two R T. R यहाँ पर गैस कांस्टेंट है और टी है टेम्परेचर, वो भी किस में लेना है, केल्विन में। तो आर की वैल्यू तो एट पॉइंट थ्री वन हो गई और इसकी वैल्यू हो जाएगी टू सेवेंटी थ्री जो कि गिवन है। और फाइनली इसे सॉल्व करेंगे अपन तो आंसर आएगा लगभग चौंतीस सौ जूल, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। याद रखेंगे काइनेटिक एनर्जी जो होती है आइडियल गैस की, वो नंबर ऑफ मोल्स पर या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पर डिपेंड नहीं करती है, वो केवल टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। आई बात समझ में। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, इसमें आपसे बोला गया है क्वेश्चन नंबर थ्री, मॉलिक्यूल के मास को आधा और स्पीड को दुगना करने पर प्रेशर क्या होगा? तो बात करते हैं मॉलिक्यूल के मास को आधा प्रेशर की बात, तो प्रेशर P बराबर होता है one by three small M capital N upon V into V R M S का होल स्क्वायर। यानी प्रेशर यहाँ पर किन किन चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है, एक तो मॉलिक्यूल के मास पर डिपेंड कर रहा है और एक कर रहा है उनकी आरएमएस स्पीड यानी वर्ग माध्यमूल चाल पर, है या नहीं? क्योंकि वॉल्यूम तो गैस का नहीं होता है, ये तो सिलेंडर का होता है और ये कैपिटल एन से हमें कोई छेड़छाड़ करी नहीं गई है। तो स्मॉल एम को आपने क्या किया है, आधा कर दिया है। वी आर एम एस को अगर डबल करेंगे तो ये स्क्वायर होने की वजह से चार गुना हो जाएगा। फाइनली इससे ये दो बार कट जाएगा और आंसर आएगा कि आपका प्रेशर जो है वो टू टाइम्स हो जाएगा, यानी दुगना हो जाएगा। और इस प्रकार से ऑप्शन नंबर कौन सा आ जाएगा सर, बी। क्लियर है? चलिए बात, इस बात को अगर हम कॉन्सेप्ट से भी समझते हैं तो प्रेशर मास पर मॉलिक्यूल पर इसलिए डिपेंड करता है क्योंकि मोमेंटम में चेंज होने की वजह से प्रेशर अप्लाइड होता है। आई बात समझ में? चलिए क्वेश्चन नंबर बी ये हो गया थ्री। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे बोला गया है कि किसी टेम्परेचर पर हाइड्रोजन की V R M S two kilometre per second है तो उसी टेम्परेचर पर ऑक्सीजन की वी आर एम एस क्या होगी? अगर टेम्परेचर सेम है सर तो वी आर एम एस depend करती है one upon under root M में। एम क्या है सर यहाँ पर? मोलर मास यानी अणुभार। वैसे पूरा फॉर्मूला होता है अंडर रूट में three R T upon M. अगर एम से टी सेम है तो केवल एम पर ही तो डिपेंड करेगी, है या नहीं? तो यहाँ से बात करते हैं V R M S of O two upon V R M S of H two बराबर हो जाएगा अंडर रूट में molar mass of H two upon molar mass of O two. Molar mass H two का होता है दो, जबकि ओ टू का होता है सोलह दूनी बत्तीस। सॉल्व करेंगे तो वी ओ टू बराबर आ जाएगा वी एच टू और ये एक बट्टे चार बचेगा और ये दो दे रखा है आपको, तो फाइनली आंसर आएगा zero point five kilometre per second, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है सर? सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो चुका है। क्लियर है बात बेटा? आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे बोला गया है कि कांस्टेंट टेम्परेचर पर प्रेशर को बढ़ाने पर वॉल्यूम पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो हमें तो एक ही फॉर्मूला याद है, पीवी बराबर एनआरटी होता है। टेम्परेचर कांस्टेंट होने पर ये पूरी कहानी कांस्टेंट हो जाएगी, तो बात बचेगी यहाँ पर प्रेशर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल वॉल्यूम को। अब अगर प्रेशर को पाँच परसेंट बढ़ाते हैं तो फिर वॉल्यूम को पाँच परसेंट कम करना पड़ेगा, और इस प्रकार से ऑप्शन कौन सा हो जाएगा सर? ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे बोला गया है कि किसी आइसोथर्मल कंटेनर में गैस का जो प्रेशर है वो 200 पास्कल है, यदि आधी गैस निकाल ली जाए तो प्रेशर पर क्या इफेक्ट होगा। तो बेटा आधी गैस निकालने वाले केस में प्रेशर, अभी हमने फॉर्मूला लिखा है P बराबर one upon three M capital N V into V R M S का होल स्क्वायर। अब आपको पता है गैस निकालने से वी आर एम एस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, है या नहीं, क्योंकि टेम्परेचर पर डिपेंड करता है वो तो, और टेम्परेचर और मोलर मास तो सेम है, और वॉल्यूम ये गैस का थोड़ी ना है, ये तो सिलेंडर का है, तो इस पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो और मास जो मॉलिक एक मॉलिक्यूल का मास है उस पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो केवल किस पर इफेक्ट पड़ेगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। अगर आधी गैस निकाल लेंगे तो जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, मोलों की मौलिक अणुओं की जो संख्या है वो आपकी आधी हो जाएगी, तो फिर आपका प्रेशर भी आधा हो जाएगा, और प्रेशर आधा होने की वजह से फाइनल आंसर क्या होगा, 100 पास्कल, और जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, ए। क्लियर है बात बेटा? चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे बोला गया है कि किसी गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए। तो आपको पता है गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करना, चलो इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। हमें तो एक ही फॉर्मूला पता है, पीवी प्रोपोर्शनल किस पर करता है, टी पर। अब गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करना है मतलब गैस के वॉल्यूम को कम करना है, क्योंकि गैस का वॉल्यूम ज़्यादा होता है और लिक्विड का वॉल्यूम कम होता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि गैस के मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं ना, इसलिए। तो अगर वॉल्यूम को हमें कम करना है तो वॉल्यूम को कम करने के हमारे पास दो तरीके हैं। या तो हम इस प्रेशर को बढ़ा देते हैं तो वॉल्यूम कम हो जाएगा, है या नहीं, या फिर टेम्परेचर को कम कर देते हैं तो भी आपका वॉल्यूम कम हो जाएगा। मतलब वॉल्यूम को कम करने से यानी गैस को लिक्विड में करने के लिए प्रेशर हाई होना चाहिए और टेम्परेचर लो होना चाहिए। और इस प्रकार से अपना ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। और बेटा अगर इसकी उल्टी बात करूं मैं कि प्रेशर को तो लो रखूं और टेम्परेचर को हाई रखूं, तो क्या गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी? नहीं होगी। और ऐसी गैस को ही आइडियल गैस कहते हैं, है या नहीं? चलिए बात करते हैं question number eight. Question number eight में आपसे बोला गया है किसी आइडियल गैस के मॉलिक्यूल अगर इक्विलिब्रियम में है, संतुलन में है, तो कौन सी क्वांटिटी जीरो हो सकती है। तो बेटा इक्विलिब्रियम की कंडीशन में जो वेक्टर क्वांटिटी जो होती हैं यानी जो आपकी सदिश राशियां होती हैं केवल वही आपकी जीरो हो सकती हैं। और वेक्टर क्वांटिटी क्या हो सकती है? वेलोसिटी हो सकती है या मोमेंटम हो सकता है, है या नहीं? यानी या तो वेग जीरो हो सकता है या संवेग जीरो हो सकता है। तो अपने ऑप्शन में कौन है? मोमेंटम है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। कृपया ध्यान दें, स्पीड और काइनेटिक एनर्जी इसलिए जीरो नहीं हो सकते क्योंकि फिर तो मॉलिक्यूल मोशन ही नहीं करेंगे, और मॉलिक्यूल मोशन नहीं करेंगे तो गैस का एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगी, उसकी जो अस्तित्व है वही खत्म हो जाएगा। क्लियर है बात बेटा? चलिए क्वेश्चन नंबर एट के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन बोला, बोल रहे हैं कि प्रेशर को बढ़ाने पर क्या होगा। ऑप्शन से करते हैं। ऑप्शन नंबर ए है कि always increase the boiling point of liquid, किसी द्रव का क्वथनांक हमेशा बढ़ता है। ये बात केवल वाटर के लिए तो सही है, लेकिन हर एक लिक्विड के लिए ये बात पूरी तरह से सही नहीं हो सकती है, इसलिए अपन इस ऑप्शन को उतनी प्रायोरिटी नहीं देंगे। क्लियर है बात बेटा? हमेशा वाली बात गलत है ना इसमें बेटा। ऑप्शन नंबर बी बात करते हैं कि always increase the melting point of solid, ये भी बात गलत है। हमेशा हर एक सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट बढ़ता नहीं है। बर्फ को देखो, प्रेशर बढ़ाओगे तो मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाएगा, है या नहीं? तो ये वाली बात भी बिल्कुल गलत है। आते हैं ऑप्शन नंबर सी पर, उन सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट बढ़ता है जो मेल्ट कराने पर एक्सपेंड होते हैं, यानी प्रसारित होते हैं। हाँ, ये बात बिल्कुल सत्य है। जैसे मोम होता है, वैक्स है या नहीं? तो ये आपका बिल्कुल सही ऑप्शन हो चुका है इसमें, option number C. Clear? D तो बिल्कुल गलत है ही सही, याद रखेंगे आप इसको। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन की बात। क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे बोला गया है कि कौन सा पैरामीटर ऐसा है जो किसी लिक्विड की थर्मोडायनेमिक स्टेट को रिप्रेजेंट नहीं करता है। तो बेटा थर्मोडायनेमिक वेरिएबल यानी ऊष्मागतिकीय चर होते हैं प्रेशर, वॉल्यूम ऑफ टेम और टेम्परेचर, इन्हीं पर डिपेंड करती है थर्मोडायनेमिक स्टेट। और आपका जो इसमें वर्क है ये थर्मोडायनेमिक स्टेट को रिप्रेजेंट नहीं करता है। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही हो गया है। क्लियर है बात बेटा? तो याद रखेंगे आप इसको, याद रखने का क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven में बोला है कि काइनेटिक एनर्जी जो इंटरनल एनर्जी होती है गैस की वो किस पर डिपेंड करती है। तो बेटा इंटरनल एनर्जी डिपेंड करने का मतलब अभी हमने फार्मूला पढ़ा था, काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या होता है तीन बटे दो आर टी, तो ये काइनेटिक एनर्जी केवल और केवल किस पर डिपेंड कर रही है? टेम्परेचर पर। और आइडियल गैस के तो मॉलिक्यूल मोशन करते रहते हैं, रैंडम मोशन करते ही रहते हैं, तो उनके पास केवल कौन सी एनर्जी रहती है? काइनेटिक ही तो रहती है। और काइनेटिक एनर्जी ही उनकी टोटल इंटरनल एनर्जी के बराबर होती है, इसलिए वो केवल टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर 11 के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। क्वेश्चन नंबर 12 में आपसे बोला गया है कि इन बिच इसमें से कौन से प्रोसेस के द्वारा हीट को बिना एक्सचेंज किए आपका क्या हो सकता है, आइडियल गैस का टेम्परेचर बढ़ सकता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन देखो कितना सिंपल। बात करते हैं इस क्वेश्चन की, तो बिना एक्सचेंज के हीट का जो लेन देन होता है वो किस में होता है? एडियाबेटिक प्रोसेस में होता है, यानी रुद्रोष्म प्रक्रम में होता है। सब लोग जानते हैं इस बात को। क्लियर है बात? अरे हाँ ना बोला करो यार। आगे बात करते हैं आइडियल गैस के लिए या किसी भी गैस के लिए जो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स होता है वो होता है डी क्यू बराबर डी यू प्लस डब्ल्यू, यानी ली या दी गई हीट बराबर इंटरनल एनर्जी में चेंज और किया गया वर्क। अब अगर बात करते हैं एडियाबेटिक की, तो लेन देन नहीं होता है हीट का, तो फिर डी क्यू बराबर क्या हो जाएगा? जीरो। और डी क्यू बराबर तो जीरो हो गया। हमें टेम्परेचर बढ़ाना है तो टेम्परेचर बढ़ेगा मतलब इंटरनल एनर्जी भी बढ़ेगी, और इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी तो जो इसका चेंज जो है ये पॉजिटिव ही तो होगा, है या नहीं? अगर कोई क्वांटिटी बढ़ती है तो उसका चेंज हमेशा पॉजिटिव ही तो आता है, क्योंकि चेंज बराबर क्या होता है? फाइनल माइनस इनिशियल, है या नहीं? तो बात करते हैं, ये प्लस में हो गया। अब W जो है ये वर्क डन के बारे में बात करना चाह रहे हैं हम, ये जीरो है, ये प्लस है, ये इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, मतलब वर्क डन हमारा यहाँ पर कैसा आ चुका है? माइनस। और वर्क डन क्या होता है? वर्क डन होता है सर पी डी वी। तो अगर ये पी डी वी माइनस है, इसका मतलब डी वी भी माइनस होगा, और डी वी माइनस कब होगा? जब वॉल्यूम घटेगा, और वॉल्यूम के घटने का मतलब कंप्रेशन यानी संपीड़न। और इस प्रकार से अपना ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है? बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो चुका है। क्लियर है बात बेटा? अब ये तो हो गया थ्योरेटिकल, अगर हम इसे प्रैक्टिकल समझें, बात को समझाते हैं आपको। आपने अगर टायर में हवा भरी हो पंप से, तो पंप का जो नीचे का पार्ट जो होता है वो गर्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि हम वहां पर अचानक उसे कंप्रेस ही तो करते हैं, और अचानक कौन सा प्रोसेस होता है? एडियाबेटिक, रुद्रोष्म। तो रुद्रोष्म संपीड़न से हमेशा टेम्परेचर बढ़ता है, जबकि एक्सपेंशन से, प्रसार से टेम्परेचर घटता है। इसलिए टायर के फटने के बाद ठंडक उत्पन्न होती है, टायर ठंडा हो जाता है। देखना कभी इस चीज को फील करके। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 11 12 का आंसर हो चुका है बी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की।
आपसे बोला गया है कि वाटर का ट्रिपल पॉइंट क्या होता है। तो बेटा जी जो two seventy three point one six kelvin जो टेम्परेचर है, ये ऐसा टेम्परेचर है जहां पर वाटर की तीनों स्टेट यानी लिक्विड, सॉलिड और गैस थर्मल इक्विलिब्रियम में रहती हैं, ऊष्मीय साम्य अवस्था में रहती हैं, यानी हीट का आदान प्रदान नहीं होता है। और इसी पॉइंट को कहते हैं ट्रिपल पॉइंट, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, बी। क्लियर है बात बेटा, याद रखने का पॉइंट है ये। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। क्वेश्चन नंबर 14 में आपसे बोला गया है कि किसी आइडियल गैस का आइसोथर्मल बल्क मॉडुलस यानी समतापी आयतन प्रत्यास्थता गुणांक क्या होता है। तो ये हमने आपको याद करवा दिया था। आइसोथर्मल वाला तो होता है प्रेशर के बराबर, और जो रुद्रोष्म जो होता है उसमें आता है गामा पी, यानी एडियाबेटिक में गामा पी होता है, जबकि आइसोथर्मल यानी समतापी में केवल होता है प्रेशर। जिस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो चुका है। क्लियर है बात बेटा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की। हमने ये नोट्स में आपको ड्राइव भी कराया था, नोट्स पढ़ें और समझें बातों को। क्वेश्चन नंबर 15 की बात करते हैं। तो हीट कितनी दी गई है, 110 जूल। वर्क इंटरनल एनर्जी में चेंज कितना हुआ है, 40 जूल। तो वर्क डन आपसे पूछा है। So simple, first law of thermodynamics से dQ बराबर du plus W। अब ये तो आपका 40 है और ये आपका हो जाएगा 110। तो W आपसे पूछा है और इस पूछा की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी आपकी, इसमें से घटा देंगे तो 70 जूल, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी है। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं। आपसे बोला गया है कि एडियाबेटिक प्रोसेस में स्पेसिफिक हीट यानी विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है। तो एडियाबेटिक प्रोसेस, पहले स्पेसिफिक हीट के बारे में बात करते हैं। स्पेसिफिक हीट यानी विशिष्ट ऊष्मा होती है किसी बॉडी या गैस के टेम्परेचर को यूनिट मास के टेम्परेचर को 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए रिक्वायर्ड हीट। अब आपको पता है एडियाबेटिक यानी रुद्रोष्म में Q बराबर तो जीरो होता है, लेन देन नहीं होता है, तो लेन देन नहीं होता है तो C बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और C बराबर जीरो से ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, A। आपको कैसे पहचाना है कि ये प्रोसेस एडियाबेटिक है? तो बेटा ध्यान रखो, एडियाबेटिक प्रोसेस हमेशा, रुद्रोष्म प्रक्रम हमेशा अचानक होता है, क्योंकि अचानक होने से हीट को लेने और देने का टाइम ही नहीं मिलता है, इसलिए हम कहते हैं कि वहां पर हीट एक्सचेंज नहीं होती है। आई बात समझ में? क्लियर? अब टायर फटेगा तो पहले वो सराउंडिंग से थोड़ी ना कहोगे मुझे हीट दे दो मैं फटूंगा, अब डायरेक्ट फट ही जाएगा वो तो, है या नहीं? क्वेश्चन नंबर 17 की बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 17 में आपसे बोला गया है कि यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कांस्टेंट प्रेशर पर किसी गैस को गर्म करने में दी गई कुल हीट का कितना परसेंट वर्क करने में यूज होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि कौन जो हीट होती है यानी आपका फर्स्ट लॉ है वो क्या है, डी क्यू बराबर डी यू प्लस डब्ल्यू। अगर बेटा मैं कांस्टेंट प्रेशर की बात करता हूं तो कांस्टेंट प्रेशर पर तो ना तो डी यू जीरो होगी ना डब्ल्यू जीरो होगा। डी यू कब जीरो होगी? आइसोथर्मल प्रोसेस में, और वर्क कब जीरो होगा? आइसोकोरिक प्रोसेस में। तो यहाँ तो हम ये कह सकते हैं कि कांस्टेंट प्रेशर पर जो हीट दी जाएगी वो तो दोनों में यूज होगी, वो आपकी इंटरनल एनर्जी में भी चेंज करेगी और वर्क डन में भी यूज होगी। मतलब कांस्टेंट प्रेशर पर दी गई हीट आपकी टोटल हीट कहलाएगी। और आपको पता है कांस्टेंट प्रेशर पर दी गई हीट को क्या बोलते हैं सर आप? सीपी बोलते हैं, विशिष्ट ऊष्मा एट कांस्टेंट प्रेशर। क्लियर है बात बेटा? चलो आगे बात करते हैं। ये पहला स्टेप है कि सीपी जो है वो टोटल हीट होती है। दूसरा स्टेप क्या है? दूसरा स्टेप हमारा ये है कि गामा बराबर दे रखा है आपको चार बटे तीन और वो बराबर होता है सीपी बटे सीवी। सब लोग जानते हैं इस बात को, क्लियर? अब सीपी बराबर कितना है? चार, सीवी बराबर है यहां से तीन। तो एक बात मुझे बता दीजिए कि जो सीपी चार है और सीवी तीन है, ये सीवी क्या है? सीवी है कांस्टेंट वॉल्यूम पर हीट। तो बेटा कांस्टेंट वॉल्यूम पर अगर हम हीट देंगे तो वर्क तो होगा नहीं, है या नहीं? क्योंकि वर्क बराबर क्या होता है? पीडीवी। तो कांस्टेंट वॉल्यूम पर वर्क नहीं होगा, मतलब ये सीवी किस में यूज हो जाएगी? केवल इंटरनल एनर्जी में चेंज कराएगी। यानी सीधी सी बात ये हो चुकी है कि टोटल जो आपकी हीट है वो तो है चार, इंटरनल एनर्जी में कितना चेंज करा रही है? तीन, तो फिर वर्क डन में कितना यूज होगा? एक का। और परसेंट निकालते हैं वर्क के लिए तो ये हो जाएगा एक बटे टोटल कितना है? चार, और गुणा किससे कर देंगे? सौ से। तो फाइनली आंसर कितना आ जाएगा? पच्चीस परसेंट आ जाएगा, जो क्या आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है? ए। नहीं यही बात समझ में, चलो दोबारा सिखाते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। कांस्टेंट प्रेशर पर जो हीट दी जाती है बेटा वो वर्क डन में भी यूज होती है और इंटरनल एनर्जी में भी यूज होती है। मतलब जो सीपी जो है कांस्टेंट प्रेशर वाली हीट वो टोटल हीट कहलाएगी। लेकिन जो कांस्टेंट वॉल्यूम पर हीट दी जाती है तो कांस्टेंट वॉल्यूम पर वर्क डन जीरो होता है, इसलिए वो केवल जो सीवी कहलाती है वो केवल इंटरनल एनर्जी में चेंज के बराबर होती है। अब सीपी बटे सीवी बराबर चार बटे तीन है, मतलब सीपी चार सीवी तीन, सीपी क्या टोटल, सीवी क्या इंटरनल एनर्जी, तो वर्क कितना एक, और फिर वर्क का परसेंट कितना, एक बटे चार गुणा सौ, जिससे आंसर कितना आ गया है पच्चीस परसेंट। आई होप यू समझ गए। क्लियर। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह की बात। क्वेश्चन नंबर अठारह में बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। कांस्टेंट प्रेशर पर किसी डाई एटॉमिक गैस के टेम्परेचर को पाँच से दस बढ़ाने के लिए एक सौ चालीस कैलोरी की ज़रूरत पड़ती है, तो कांस्टेंट वॉल्यूम पर कितनी ज़रूरत पड़ेगी। तो कितना सिंपल क्वेश्चन इसे रब ने बनाया है कि कांस्टेंट प्रेशर पर हीट क्या होती है, सीपी, और कांस्टेंट वॉल्यूम पर क्या होती है, सीवी, है या नहीं। तो बेटा सीपी आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, एक सौ चालीस, और सीवी आपसे यहाँ पर पूछा है। कौन सी गैस के लिए है सर, डाई एटॉमिक गैस के लिए है, और डाई एटॉमिक गैस के लिए सीपी बटे सीवी बराबर क्या होता है, one plus two upon F, F कितना पाँच, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सात बटे पाँच, है या नहीं। क्लियर आ गई बात भाई। टेम्परेचर डिफरेंस तो सेम है ना दोनों कंडीशन में, इसलिए ये बात हम कर रहे हैं यहाँ पर। तो बेटा एक सौ चालीस बटे सीपी यानी जो आपसे पूछा था कांस्टेंट वॉल्यूम पर, बराबर क्या हो जाएगा, सात बटे पाँच। इसे सॉल्व करेंगे बेटा, ये इससे बीस बार कट जाएगा, तो यहाँ से फाइनली जो आपका आंसर आएगा वो आएगा सौ कैलोरी। मतलब अगर कांस्टेंट प्रेशर पर एक सौ चालीस कैलोरी देनी होती है तो कांस्टेंट वॉल्यूम पर केवल सौ कैलोरी हीट देनी पड़ेगी, क्योंकि कांस्टेंट वॉल्यूम पर वर्क डन नहीं होता है। ओके, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ये हो गया एटीन। नाइनटीन की बात करते हैं अपन यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में आपसे बोला गया है कि कोई रेफ्रिजरेटर है जिसके अंदर और बाहर के टेम्परेचर दे रखे हैं, वर्क डन भी दे रखा है, तो कितनी हीट ये निष्कासित करता है, मतलब बाहर रिलीज करता है। तो बेटा जो हीट रिलीज की जाती है वो अपॉन जो वर्क बराबर होता है, इसका फॉर्मूला आपका टी टू बटे T one minus T two. बेटा टी टू हमेशा कम टेम्परेचर होता है और टी वन होता है हाई। अब फ्रीज के अंदर टेम्परेचर कम होगा कि बाहर? बाहर टेम्परेचर ज़्यादा होगा और अंदर कम होगा, सी, सीरियस सीधी सी बात है। तो क्यू एल आपसे यहाँ पर पूछा है जो बाहर निकाली गई हीट है, और वर्क कितना है बेटा, वन जूल का दे रखा है। टी टू कितना दे रखा है सर आपको, टी टू कम टेम्परेचर है तो टी टू दे रखा है आपको यहाँ पर दो सौ तिहत्तर बटे टी वन कितना है, टी वन है आपका तीन सौ तीन माइनस दो सौ तिहत्तर। और बेटा इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका दो सौ तिहत्तर सॉरी उसमें टी टू जो है, हाँ बिल्कुल सही बात है, और नीचे आएगा आपका तीस। और इस प्रकार से अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपका सॉल्व होके पॉइंट से कर जाएगा नाइन के लगभग में आएगी इसकी वैल्यू, और अप्रॉक्स में हम इसकी वैल्यू रख सकते हैं टेन जूल, नाइन पॉइंट समथिंग आएगी। इस प्रकार का ऑप्शन कोई लगभग में ऑप्शन दे रखे हैं तो ऑप्शन नंबर ए जो है टेन जूल जो है आपका अप्रॉक्स में इसकी वैल्यू हो जाएगी। क्लियर है बात बेटा? ये आपकी रिलीज हीट है, ये टोटल वर्क डन आपको वन जूल का दे रखा है, जिसकी वजह से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात करते हैं, ट्वेंटी की बात। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आपसे बोला गया है कार्नोट इंजन है का, मैंने बताया आपको बेटा एफिशिएंसी में कोई फर्क नहीं होता है, चाहे वो कार्नोट इंजन हो चाहे वो हीट इंजन हो। और एफिशिएंसी होती है ईटा बराबर आपका T one minus T two बटे टी वन। बेटा टी वन जो होता है वो हाई टेम्परेचर होता है, यानी वो टेम्परेचर होता है जहाँ से वो हीट लेता है इंजन, और टी टू वो टेम्परेचर होता है जहाँ हीट देता है। मतलब टी वन सोर्स का टेम्परेचर है और टी टू सिंक का टेम्परेचर है। सिंक मतलब साइलेंसर। क्लियर है बात बेटा? तो सीधी सी बात है, यहाँ अगर हम इसे सॉल्व करते हैं परसेंट में आंसर आ रहा है तो सौ से गुणा भी कर देंगे अपन, यहाँ पर परसेंट का साइन लगा देंगे। टी वन कितना है सर? दो सौ। दो सौ में किससे जो प्लस कर देंगे बेटा, दो सौ तिहत्तर से प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका चार सौ तिहत्तर। बेटा ध्यान दें, यहाँ भी टेम्परेचर को केल्विन में लेना है, डिग्री सेल्सियस में नहीं लेना है। जीरो डिग्री सेल्सियस को दो सौ तिहत्तर बटे बेटा ये दो सौ तिहत्तर हो जाएगा, गुणा सौ करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे बेटा तो इसका आंसर आएगा अप्रॉक्स forty two point something percent में आएगा, जो कि ऑप्शन इसमें नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी जो है नन ऑफ दीज वो हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। क्लियर है? इस क्वेश्चन में मेथड यही है, बस कैलकुलेशन थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है किसी क्वेश्चंस में, लेकिन अपने को कॉन्सेप्ट पर ध्यान रखना है। High temperature minus low temperature upon high temperature, ये होती है किसी भी कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे बोला गया है कि इंटरनल और एक्सटर्नल टेम्परेचर आपको दे रखे हैं, यानी T1 दे रखा है, हाई टेम्परेचर को मेजरमेंट करते हैं तो 77 प्लस दो सौ तिहत्तर अगर हम इसमें प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा 350 और केल्विन में। और बेटा T2 जो है लो टेम्परेचर है वो कितना दे रखा है, वो दे रखा है 23 डिग्री सेल्सियस, इसमें भी दो सौ तिहत्तर प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर टोटल तेईस है ना, हाँ तो छः और ये हो जाएगा 296 केल्विन। बात करते हैं कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, तो बीटा बराबर होता है सर आपका वो होगा टी टू बटे T one minus T two, और टी टू कितना है सर दो सौ छियानवे, और टी वन कितना है टी वन तीन सौ पचास माइनस टी टू कितना है दो सौ छियानवे। इसे सॉल्व करेंगे तो अप्रोक्स में वैल्यू आएगी बेटा 2.5, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, सी ऑप्शन आपका यहाँ पर भी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात बेटा? ये है आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा 21। थोड़ा सा अप्रोक्स में आंसर आ सकते हैं इनके ऑप्शन को हम देखकर उस चीज़ का आइडिया लगा लेते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। 22 क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि आइसोथर्मल एक्सपेंशन यानी समतापी प्रसार के दौरान क्या होता है। तो ऑप्शन नंबर ए है कि इंटरनल एनर्जी घटती है, नहीं। अगर एक्सपेंशन हो रहा है, आइसोथर्मल है, टेम्परेचर सेम है, तो इंटरनल एनर्जी में तो कोई चेंज नहीं होगा, तो पहला ऑप्शन तो अपना यहाँ पर गलत हो चुका है। दूसरा ऑप्शन है आपका कि इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट रहती है, अपरिवर्तित रहती है, हाँ बिल्कुल सही बात है, इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं होगा अगर टेम्परेचर में चेंज नहीं हो रहा है तो। तीसरी बात आती है कि वर्क डन जो होता है वो इक्वल होता है हीट के, हाँ भाई डी क्यू बराबर होता है डी यू प्लस डब्ल्यू। अब अगर डी यू आपका जीरो है तो वर्क डन किसके जी बराबर होगा, हीट के बराबर होगा, मतलब सी ऑप्शन भी आपका यहाँ पर सही है। डी ऑप्शन में यही बात की गई है कि ए और बी दोनों सही हैं, बी और सी दोनों सही हैं। इस प्रकार से अब हम जाएंगे ऑप्शन नंबर डी की तरफ। क्लियर है बात बेटा? तो क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर है, 22 का आंसर है डी ऑप्शन। बात करते हैं 23 की। 23 की बात करते हैं बेटा, मैक्सिमम वेवलेंथ दे रखी है रेडिएशन की और आपसे बोला गया है कि इतने टेम्परेचर पर क्या होगी। तो भाई बीन भाई ने बता दिया था वेवलेंथ जो होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है टेम्परेचर के, वो भी केल्विन में, जो कि अपने को दे रखा है। तो पहली वेवलेंथ क्या है आपकी, पहली है 4, दूसरी वाली वेवलेंथ क्या है वो आपसे यहाँ से पूछी है। पहला, अब यहाँ पर अपॉन में तो उल्टा आएगा ना, टी टू बटे टी वन, तो टी टू कितना है 2400 और टी वन कितना है 200। अब बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका हो जाएगा, ये हो गया आपका यहाँ पर सर 12, और इसे इधर ले जाएंगे तो लेमडा टू बराबर हो जाएगा चार बटे बारह, मतलब एक बटे तीन, जिसे सॉल्व करके आंसर आ जाएगा zero point six six micron metre, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर है? अरे lambda M proportional one upon T है ना, तो अपन इसे ऐसे लिख सकते हैं lambda one upon lambda two बराबर टी टू बटे टी वन, सिंपल सी बात। क्लियर? क्वेश्चन नंबर तेईस के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की।
क्वेश्चन नंबर 24 में आपसे बोला गया है कि किसी क्लोज रूम है, कोई बंद कमरा है, तो उसमें हीट का ट्रांसफ़र किस मेथड से होगा। आपने देखा होगा अगर आप फैन को ऑन कर दें रूम में तो लेकिन फिर भी एयर एक जगह से उतनी ज़्यादा नहीं जाती है। अगर आपने उसको उसके गेट को खोल दिया है तो उस समय एयर आपको ज़्यादा फील होती है किसी फैन की। क्यों? क्योंकि कन्वेक्शन यानी संवहन के कारण हीट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लिक्विड और गैस में फ्लो होती है, और आपका जो रूम के अंदर एयर है वो गैस ही तो है, तो वहाँ पर किसकी वजह से फ्लो होगी हीट? कन्वेक्शन यानी संवहन के द्वारा। रेडिएशन तो बेटा रेडिएशन के द्वारा तो हीट को किसी मीडियम की ज़रूरत होती ही नहीं है, तो रेडिएशन के द्वारा तो वैक्यूम में भी ट्रांसफ़र हो सकती है और रूम में भी ट्रांसफ़र हो सकती है, लेकिन कन्वेक्शन के द्वारा एयर में हीट का ट्रांसफ़र किया जाता है। ओके, तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, यानी कन्वेक्शन यानी संवहन। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 24 के बाद बात करते हैं 25 की। क्वेश्चन नंबर 25 में आपसे बोला गया है कि थर्मल रेडिएशंस आर, जो ऊष्मीय विकिरण क्या होते हैं सर? तो ऊष्मीय विकिरण थर्मल रेडिएशन जो होते हैं बेटा, सन से हमारे पास जो रेडिएशन आते हैं वो वेलोसिटी ऑफ लाइट यानी प्रकाश की वेग के वेलोसिटी से हमारे पास आते हैं, और वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही होते हैं, यानी विद्युत चुम्बकीय तरंगें होते हैं। और बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो होती हैं उनका वेवलेंथ का डिक्रीजिंग ऑर्डर मैंने आपको कितनी बार नहीं बताया है, फिर एक बार याद करा देता हूँ। Reliance mobile is very useful for X Y exam. बेटा रिलायंस मतलब रेडियो वेव, माइक्रोवेव यानी सूक्ष्म तरंगें, इंफ्रारेड यानी अवरक्त, विजिबल यानी दृश्य, अल्ट्रावायलेट यानी पराबैंगनी, ये आपका एक्सरे और ये आपका गामा रे। ये है वेवलेंथ का घटता हुआ क्रम, यानी सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी होती है? रेडियो की, फिर माइक्रो, फिर इंडी इंफ्रारेड, फिर विजिबल, फिर अल्ट्रावायलेट। और बेटा वेवलेंथ जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसकी होती है? फ्रीक्वेंसी के। तो फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा किसकी होगी? गामा रे की। बेटा यही इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है काइनेटिक एनर्जी के, तो काइनेटिक एनर्जी सबसे कम रेडियो की, सबसे ज़्यादा गामा की। यहाँ से एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, आप इसको याद रखेंगे, ठीक है सर। चलिए कुछ लोग इसके बाद ये था आज हमारा आज का टॉपिक, जिसमें हमने आपको थर्मोडायनामिक्स और kinetic energy of kinetic theory of gas के बारे में बातें करी। नेक्स्ट टॉपिक में हम आपको वेव्स के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए आप लोग घर पढ़ें और एक बात का ध्यान जरूर रखें, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखें, नोट्स को रिवाइज करते रहें और आप लोग सफलता के बहुत पास हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि सर हमारा रिदम ख़राब हो चुका है, रिदम को बनाए रखें, और रिदम ख़राब होना या हमें घबराहट होना ये एक स्वाभाविक बात है, क्योंकि जब हम किसी लक्ष्य के प्रति एक पूरी तन्मयता के साथ, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ लग रहे होते हैं, तो थोड़ा बहुत हमें घबराहट भी होनी चाहिए। लेकिन वहाँ पर हम अपने आप को मेंटेन करें, अपनी स्टडी को मेंटेन करें, पढ़ने से ही होगा सिलेक्शन। ओके, और पढ़ेंगे तो ज़रूर होगा। आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। पढ़ते रहें, खुश रहें, घर रहें। राधे राधे।